करनाल के असंध में पडऩे वाले गांव बाहरी को बैस्ट विलेज अवार्ड के लिए चुना गया है। बता दें कि वर्ष 2020 व 21 के लिए बेहतर लिंगानुपात होने पर गांव बाहरी का चयन हुआ है। वहीं पिछले वर्षों की भांति हरियाणा सरकार के बेटी बचाओ-बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम के तहत लड़कियों का लिंगानुपात सर्वाधिक होने के लिए गांव की 10वीं परीक्षा में सर्वाधिक अंक लाने वाली तीन बेटियों को उपायुक्त निशांत कुमार यादव ने नकद पुरस्कार देकर सम्मानित किया है। स्कीम के तहत इस उपलब्धि के लिए ऐसे गांव की 10वीं परीक्षा में प्रथम, द्वितीय व तृतीय रहने वाली बेटियों को कुल एक लाख पचास हजार रुपए का पुरस्कार दिया जाता है। अर्थात प्रथम रही बेटी को पचहत्तर हजार रुपए, द्वितीय स्थान पर रहने वाली बेटी को पैंतालीस हजार रुपए तथा तृतीय स्थान पर रहने वाली बेटी को तीस हजार रुपए नकद दिए जाते हैं। इसके लिए बाहरी गांव की अंजलि ने नब्बे प्रतिशत अंक लिए, दूसरी बेटी खुशी ने चौरासी प्रतिशत और तीसरी बेटी मधु ने तिरासी प्रतिशत अंक लेकर परीक्षा अच्छे नंबरों से उत्तीर्ण की। गांव में चालू वित्त वर्ष में एक हजार लड़कों के पीछे एक हजार तीन सौ पाँच लड़कियों का जन्म हुआ, जो जिले में सर्वाधिक है। बता दें कि बाईस जनवरी 2015 को प्रदेश के पानीपत से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेटी बचाओ-बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम का शुभारंभ किया था, ताकि समाज में बेटियों की भी बेटों के बराबर कद्र हो, उन्हें पढ़ाई के साथ साथ जीवन में उन्नति के लिए वे सभी अवसर प्रदान किए जाएं जो लड़कों को दिए जाते हैं। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए हरियाणा सरकार ने बैस्ट विलेज अवार्ड की स्कीम लागू की, जिसके तहत ऐसा गांव जिसमें लड़कियों की संख्या लड़कों की अपेक्षा सबसे ज्यादा हो, उसका चयन किया जाता है और उसी गांव की लड़कियों को 10वीं की परीक्षा में प्रथम, द्वितीय व तृतीय स्थान पाने के लिए कुल एक लाख पचास हजार रुपए का पुरस्कार दिया जाता है। इस वर्ष का पुरस्कार बाहरी गांव को मिलने पर उपायुक्त ने तीनों बेटियों को सम्मानित करने के बाद उन्हें आगे बढ़ने की प्रेरणा दी और उज्जवल भविष्य की कामना की। उपायुक्त ने तीनों बेटियों को नकद राशि के चेक दिए। उन्होंने कहा कि दूसरे गांव को भी बाहरी गांव का अनुसरण करना चाहिए। जीवन में ऊंचा मुकाम हासिल करने का सपना संजोए तीनों बेटियों ने बताया कि वे और मेहनत कर आगे की पढ़ाई करना चाहती हैं तथा अपने माता-पिता ही नहीं बल्कि गांव व जिले का नाम भी रोशन करने की ख्वाहिश दिल में है। इस संदर्भ में अंजलि ने बताया कि वह पढ़ लिखकर बैंक अधिकारी की नौकरी करना चाहती है। दूसरी बेटी खुशी ने बताया कि उसका सपना आईएएस बनने का है, जबकि तीसरी बेटी मधु ने बताया कि वह पुलिस अधिकारी बनना चाहती है। अंजलि के पिता शिवराज ने बताया कि बाहरी गांव में बेटियों के जन्म को बेटों से भी ज्यादा शुभ मानते हैं। हर घर में बेटी को पढ़ाने के ज्यादा से ज्यादा प्रयास किए जाते हैं। बता दें कि पिछले वर्ष भी असंध उपमंडल के गांव जयसिंहपुरा का नाम बैस्ट विलेज अवार्ड के लिए चयनित हुआ था।
खास बात यह भी है कि असंध में ओवरऑल लिंगानुपात जिले के दूसरे खंडों से कम रहा है, लेकिन बेस्ट विलेज अवार्ड के लिए इस उपमंडल के गांव ने गौरव पाया। कार्यक्रम में उपस्थित सिविल सर्जन डॉक्टर योगेश शर्मा ने बताया कि चालू वित्त वर्ष के बेस्ट विलेज अवार्ड में बाहरी गांव बेहतर लिंगानुपात में 1000 लड़कों के पीछे लड़कियों की संख्या 1305 के साथ पहले स्थान पर रहा। इसी क्रम में घरौंडा का फरीदपुर गांव का लिंगानुपात 1000 लड़कों के पीछे एक लड़कियों का रहा और ये गांव दूसरे स्थान पर है, जबकि तरावड़ी के गांव तखाना 1178 लड़कियों के जन्म के साथ तृतीय स्थान पर रहा।
हरियाणा सरकार की बेटी बचाओ-बेटी पढ़ाओ स्कीम के तहत आज हमने करनाल जिले का वो गांव जिसमें सेक्स रेशियो एट बर्थ यानी जन्म पे जो लिंगानुपात है वो अधिकतर हो, हाईएस्ट हो, उस ऐसे एक गांव की तीन बच्चियों को हमने सम्मानित किया है। वो गांव असंध सब डिवीजन का बाहरी गांव है और उसमें जो लिंगानुपात है वो 1305 का है, यानी हर हज़ार बच्चों पे 1305 जो लड़कियां हैं वो पैदा हुई हैं। उसकी जो तीन बच्चियां थी जिन्होंने दसवीं में हाईएस्ट मार्क्स हासिल किए थे उनको हमने फर्स्ट प्राइज़ पचहत्तर हज़ार का, सेकंड प्राइज़ पैंतालीस हज़ार का और थर्ड प्राइज़ तीस हज़ार का हमने दे करके सम्मानित किया है। आ, मुझे खुशी है कि असंध सब डिवीज़न जहाँ पे आम तौर पे भ्रूण परीक्षण के सेक्स डिटर्मिनेशन के केसेस बहुत सारे सामने आते हैं, वहाँ पे एक ऐसा गांव मिला जिसमें लिंगानुपात इतना ज़्यादा था जन्म के समय। और मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में बाकी गांव भी इसकी तुलना करेंगे इससे और सबक लेंगे। जो तीन बच्चियां हैं जो दसवीं में अपने गांव में टॉपर्स रही हैं, उनके भविष्य के उज्जवल भविष्य की मैं कामना करता हूं।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।